अस्सलाम वालेकुम and good morning to you all. मैं हूं आपकी होस्ट sonia rao और आप देख रहे हैं Morning Masala. उम्मीद करते हैं कि आप लोग सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और आप लोगों का वीकेंड अच्छा गुजरा होगा। ईद की तैयारियां भी चल रही होंगी। इस वीकेंड मेरा प्लान था कि मैं खूब शॉपिंग करूंगी, लेकिन जो बाज़ार के हालात अभी से हैं, इतना रश है कि जाके समझ ही नहीं आता कि इंसान क्या करे। इतना लोगों का भरमार, इतना रश, और फिर मैंने गिव अप कर दिया। मैंने कहा नहीं, मैं अब अपनी बहन को कहूँगी कि मुझे कपड़े भिजवा दे बने बनाए, कहीं से खुद शॉपिंग करके, मेरे बस की बात नहीं है। अच्छा जी, हमें बताएं ईद की तैयारियाँ कैसे चल रही हैं और कैसा आपका रमज़ान गुजर रहा है। हमें कॉल कीजिए और नंबर मैं आपको बताती रहूँ, जीरो बताती चलूँ, zero four two three five nine one seven two three zero. Lines के साथ थोड़ा सा प्रॉब्लम है, उम्मीद करते हैं कि लाइन जो है थ्रू हो जाए। आप लोग कॉल करके देख लीजिए। उसके अलावा आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। ईमेल करने के लिए हमारा ईमेल एड्रेस है M M at news one T V dot T V. अच्छा जी, आज जो है आ, कुछ दिन कौमों की तारीख में कुछ ऐसे लम्हात होते हैं, ऐसे दिन होते हैं जो बहुत मोतबर होते हैं। आज का दिन सिक्स्थ ऑफ सितंबर जो है डिफेंस डे ऑफ पाकिस्तान है, जिसको बहुत ही सादगी से मनाया जा रहा है, अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है, क्योंकि जो मौजूदा हालात हैं उसमें ज़्यादा सेलिब्रेशन जो है वो नहीं की जा रही है। आज के दिन के हवाले से बताती चलूँ, जो इंडो पाक की दरमियान जो वॉर हुई थी उसमें हमारे जो फ़ौजी हैं उन्होंने, बहुत से लोगों ने अपनी जान का नजराना पेश किया था और उन लोगों को हम खराज तहसीन पेश करते हैं आज के दिन। और यही हमारी थॉट थी कि ऐसे लोगों की कदर करें जो हमारे लिए इतना कुछ कर रहे हैं, हमारी हिफाजत के लिए हमारे जो मुहाफ़िज़ हैं। और कश्मीर के इशू पर जो है ये जंग हुई थी जो कि आज तक जो है सॉल्व नहीं हो सका है, आज तक जो इशू है it remained unsolved. अच्छा जी, पहले सेगमेंट की तरफ हम आपको लिए चलते हैं जो कि है news and views. Ji, news and views में खुश आमदीद। आज जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं उनका नाम है मकबूल ए बाबरी साहब, जिनको कहा जाता है मैक्स बाबरी। और आपके बारे में बताती चलूँ कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, उसके अलावा हिप्नोथेरेपिस्ट हैं। कैसे हैं आप?
मैं बहुत अच्छा हूँ, thank you very much Sonia.
अच्छा, वैसे आपको मैक्स बाबरी कहा जाता है, इसकी क्या वजह है?
जी जी जी, ये बड़ी इंटरेस्टिंग <laughs> बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है।
कोई ख़ास पेट नेम?
वो ऐसे है कि मैं जब मास्टर्स कर रहा था, मैं भी एक सिंपल और हम्बल बैकग्राउंड से ताल्लुक़ था मेरा, तो जब मैं मास्टर्स कर रहा था तो हम लोग गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में लड़कियां लड़के इकट्ठे पढ़ते थे। तो चूँकि मैं एक सिंपल गरीब घर से मेरा ताल्लुक़ था, तो ना मेरे पास उस वक्त कपड़े थे, लंडे बाज़ार के कपड़े हम पहनते थे, ना मेरी लगता था शक्ल सूरत भी वाजिबी सी है उस वक्त। अब तो मैं अपने आप को बहुत हसीन और जमील समझता हूँ।
<laughs> बिल्कुल, you have a wonderful personality, no doubt.
तो वो ये भी ख्वाहिश थी इक्कीस बाईस साल के लड़के को होती है कि जी ये इतनी ज़्यादा ख़वातीन, खूबसूरत ख़वातीन हमारे साथ पढ़ती हैं, ये कोई अटेंशन भी दें हमें। तो लगता ये था कि जिसके पास पैसे हों या जिसकी शक्ल सूरत बहुत ज़बरदस्त हो या जिसके पास कोई गाड़ी शाड़ी बहुत अच्छी हो तो उसको अटेंशन देती।
हाँ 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 सही सही हाँ हाँ
ये भी गलत फहमी थी मेरी। मैं भी वाज़ेह करता चलूँ आजकल के नौजवानों को कि आपकी ज़ात और आपकी पर्सनैलिटी बहुत अहम होती है।
ज़्यादा बिल्कुल।
तो मैंने बहरहाल पढ़ना शुरू कर दिया बहुत ज़्यादा।
हाँ
तो जिस ऑथर को मैं कोट करता था उसका नाम था मैक्स वॉम्फ्रे। तो पहले तो लोगों ने बर्दाश्त किया काफ़ी अर्सा, तो फिर जब मैं हाथ खड़ा करके कहता था कि जी मैं कोट करना चाहता हूँ कुछ, तो लोग कहते थे let's hear what Max has to say.
अच्छा। अच्छा।
तो उस दिन से नाम जो है मैक्स पड़ गया मेरा।
अच्छा। अच्छा, ब्यूटीफुल।
तो it's very beautiful story जी।
हाँ, it is. अच्छा, अब मुझे बताया because you are the chief executive of the company called the Consultants, ठीक है?
जी जी
आप कंसल्टेंसी जो है वो प्रोवाइड करते हैं और इस हवाले से बताइएगा कैसा काम जा रहा है और क्या हो रहा है आजकल?
जी जी अल्हम्दुलिल्लाह काम बहुत अच्छा जा रहा है जी।
हाँ
और ये आ, हम मैनेजमेंट कंसल्टिंग करते हैं और साथ ट्रेनिंग करते हैं।
सही
और हमारा ख्याल ये है कि सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशंस के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो कुछ भी वो करना चाहते हैं, जो लोग भी शामिल हैं उस काम को करने के लिए, उसमें सबको कॉमन इन्फॉर्मेशन अवेलेबल हो और एक दूसरे की राय का एहतराम करें।
सही बिल्कुल सही
तो हम टीम बिल्डिंग, लीडरशिप और स्ट्रेटेजिक प्लानिंग करते हैं। मिसाल के तौर पर आप एक्स वाई जेड एक इदारा ले लें, अगर उसने इदारे ने सोचा है कि मैं मुस्तकबिल में इस मकाम पर पहुंचना चाहता हूँ, तो उसके सारे के सारे एम्प्लॉयज़ को पता होना चाहिए, ताकि हर शख्स अपनी राय, अपना मशवरा, अपनी सोच को उस तरफ इस्तेमाल कर सके।
सही सही सही
बाज़ औक़ात दुनिया भर में और पाकिस्तान में ख़ास तौर पे हम बहुत सारी चीज़ें और इदारों में खुफिया रखने की कोशिश करते हैं, उससे काफ़ी मसले मसाइल पैदा होते हैं। But our work is very good, we bring out the best in people, we help them recognise कि वो बहुत ही काबिल, बहुत ही शानदार लोग हैं और उनके अंदर बेतहाशा सलाहियतें मौजूद हैं।
सही राइट नो डाउट सही बिल्कुल।
इनकरेज करने की बात होती है।
अच्छा, हमारे अगर देखा जाए पाकिस्तान की बात की जाए तो आ, मतलब बाहर अगर देखा जाए काउंसलिंग इतनी इंपॉर्टेंट होती है, मतलब छोटे छोटे लोगों के साथ मसले मसाइल होते हैं और वो फ़ौरन जो है कंसल्ट करते हैं, काउंसलर के पास जाते हैं। यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट जो है अभी इतना ज़्यादा नहीं है।
दुरुस्त आपने बिल्कुल फरमाया जी। हमारे यहाँ माशरे के अंदर कुछ मनफी रवैया जात बहुत ज़्यादा आ गए हैं और हम समझते हैं कि तालीम हासिल तो उसको करनी चाहिए जिसने नौकरी करनी है, ठीक है, और जिसने हुक्मरानी करनी है उसको तालीम की ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। सही
हम समझते हैं तीन चार चीज़ें मैं गुजारिश करता चलूँ। हमारे यहाँ जो काम करता है, जो असल में आप और मैं भी काम कर रहे हैं, हमारे कैमरामैन साथी भी काम कर रहे हैं, प्रोड्यूसर साहब और भी लोग काम कर रहे हैं।
सही सही सही
बदकिस्मती हमारी ये कि जो काम करता है, जो खेत में काम करता है, उसको हम कमी कहते हैं।
सही बिल्कुल
फिर जो मीरास साथ लेके चलता है, जो ट्रेडिशंस को साथ लेके चलता है, उसको हम मिरासी कहते हैं।
सही सही सही
और जो माफ़ी मांग लेता है उसको हम बेगैरत कहते हैं।
सही सही
और जो कहता है कि मुझे नफ्सियाती इलाज की ज़रूरत है, उसको हम पागल कहते हैं।
पागल कर क्या आपने बात ट्रेजेडी है।
ठीक है, बहुत बड़ी ट्रेजेडी है हमारी। और ये तमाम चीज़ें जो हैं ये तो फ़ख्र के साथ करनी चाहिए, मीरास को भी साथ लेके चलना चाहिए, काम करने की इज़्ज़त भी होनी चाहिए और अपने आप पर भी हमें फ़ख्र करना चाहिए।
सही सही
और माफ़ी जो है वो ज़रूर मांगनी चाहिए। अल्लाह ताला की बेहतरीन सिफ़ात में जिन चीज़ों का जिक्र किया गया है वो है कि अल्लाह ताला जो है वो माफ़ कर देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल Max, I really loved it. आपकी इतनी खूबसूरत सोच है और बाकी अगर लोग ये छोटी छोटी बातें सीख लेना, ये जो मिसकॉन्सेप्ट्स हैं, गलत जो सोच है, अगर इसको हटा दिया जाए तो कितनी आप सोचें माशरे में बेहतरी आ सकती है। अच्छा, आज के हमारे इस सेगमेंट में एक तो दो जो आपको पता है फ्लड का जो चल रहा है मामला, इतनी बड़ी आफत है, लोग किस तरह से अफेक्टीज़ हैं, दो करोड़ जो लोग हैं वो इससे मुतासर हुए हैं। तो अब जो जहनी कैफियत है लोगों की, उस पर मैं आपसे बात करना चाहूँगी। इसके अलावा दूसरा जो इशू है उस पर भी मैं चाहूँगी कि हम आज बात करें, because आप 2009 में T twenty cricket world cup जो हुआ था उसमें आप कोच थे, आपने जो पाकिस्तानी टीम है उसकी कोचिंग की थी और वो वर्ल्ड कप जीता था, तो क्रेडिट आपको जाता है, यकीनन काउंसलिंग बहुत ज़रूरी होती है।
जी जी।
अच्छा, उस बारे में भी हम बात करेंगे। मैं चाहूँगी कि हम आगाज़ गुफ्तगू का करें फ्लड के हवाले से।
जी
अच्छा जी, बताएं कि जो इतनी तबाहकारियाँ हुई हैं और इतने दो करोड़ के करीब जो लोग मुतासर हुए हैं, बड़े केसेस सामने आए हैं कि ज़हनी तौर पर लोग जो हैं वो बड़ा डैमेज हुए हैं और मतलब शॉक की कैफियत में, तो आप इस सारे मामले को किस तरह से देखते हैं?
देखिए, ये वाकई बहुत बड़ी ट्रेजेडी है और पहले ऐसे कभी भी नहीं हुआ और 20 मिलियन पीपल जो हैं वो बहुत ज़्यादा तादाद, दो करोड़ लोग, उससे भी ज़्यादा, क्योंकि उनके रिश्तेदार भी इफेक्ट हुए हैं, बहुत बड़ी बात है।
सही, बिल्कुल।
मैं ऐसे समझता हूँ कि पाकिस्तान को, सोनिया, अगर आप ये ऐसा देखें कि एक जिस्म है, पाकिस्तान एक जिस्म है, तो इस जिस्म के एक हिस्से को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुँची है, इतनी ज़्यादा तकलीफ़ पहुँची है कि वो शायद काफ़ी लोग तो उसमें जानें ज़ाया हो गई और बाकी लोग जो हैं वो बेरोज़ो बे, उनका रोज़गार भी गया, उनकी ज़मीनें भी गई, उनकी फसलें भी गई, घर भी गए और बिछड़ भी गए।
सही, सही, ठीक, सही, यारो मददगार, ठीक, सही, सही,
अब बाकी जो जिस्म है, क्या उस जिस्म को इस हिस्से की परवाह है?
सही,
और सबसे अहम बात यह कि जो लोग इफ़ेक्ट हुए हैं, अगर उनको ये एहसास हो किसी ना किसी तरह कि हम अकेले नहीं हैं, हमारा बाकी जिस्म, बाकी पाकिस्तान हमारे लिए दिलो जान से हाजिर है, अपने फराख दिली करने के लिए हाजिर है, हमारे तक चीज़ें पहुंचाने के लिए हाजिर है, तो उनकी उम्मीद और ढारस बंधी रहेगी।
सही, बिल्कुल।
और अगर खुदा न खास्ता ये उम्मीद और ढारस जो है ये किसी तरह टूट गई, हमारी नाइंसाफ़ी की वजह से या हमारी करप्शन की वजह से या हमारी तवज्जो उस तरफ ना देने की वजह से या हमारी खुद गर्जी की वजह से, तो फिर वो जिस्म पूरी तरह हमसे नाराज़ हो जाएगा।
सही, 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 बिल्कुल। अच्छा, उसके अलावा आपको नहीं लगता कि लोग माशाल्लाह से बहुत बढ़ चढ़ कर।